नमस्कार दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल Exam Learner में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग जीडीसी यानी कि राजकीय डिग्री कॉलेज असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती परीक्षा 2022 के लिए जीएस के टॉप 20 क्वेश्चन का हम लोग चौथा सीरीज आज हल करेंगे। इसके पहले तीन सीरीज अपलोड किया गया है, जो लोग नहीं देखे हैं चैनल के प्लेलिस्ट में जाके आप वहाँ से सभी वीडियो को देख सकते हैं। तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा, चैनल पर पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा जिससे आने वाले अगली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहले मिलता रहे। और आपको बता दें कि जीडीसी यानी कि राजकीय डिग्री कॉलेज का जो असिस्टेंट प्रोफेसर का एग्ज़ाम है वह 15 मार्च 2022 को इसका पेपर होने वाला है। तो आइए देखते हैं। दोस्तों इस 27 फरवरी Unacademy UPPSC में एक महान युद्ध होने जा रहा है, the ultimate scholarship test on UPPSC। एक दिलचस्प स्कॉलरशिप टेस्ट जहां आप अपने दोस्तों को Unacademy कॉम्बैट में भाग लेने के लिए चुनौती दे सकते हैं और UPPSC के लिए भारत की सबसे बड़ी स्कॉलरशिप परीक्षा में उनके साथ लाइव कंपटीशन कर सकते हैं। यह पूरी तरह से फ्री टेस्ट है, तो बिना देर किए जल्द से जल्द इनरोल करें और हमारा code exam learner E X A M L E A R N E R का यूज करें। रैंक 1 से लेके 3 तक के लिए UPPSC का 1 ईयर प्लस subscription फ्री में दिया जाएगा और रैंक 4 से 10 के लिए जो है 75% स्कॉलरशिप दिया जाएगा। रैंक 11 से 50 तक के लिए 50% स्कॉलरशिप है और रैंक 51 से 100 तक के लिए 25% स्कॉलरशिप है और 50 लकी पार्टिसिपेंट को जो है आकर्षक इनाम जीतने का भी मौका इसमें मिलेगा। तो नीचे इसका डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया गया है, वहां से जाके आप इनरोल हो सकते हैं। दोस्तों अनलॉक 20 का जो है डेट एक्सटेंड किया गया है, यह ऑफ़र अब आपका 19 फरवरी तक वैलिड रहेगा। तो यदि आप UPPSC या फिर यूपी ट्रिपल एस सी के किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन करना चाहते हैं और Unacademy से जुड़ना चाहते हैं तो ये ऑफर आपका अब 19 फरवरी तक वैलिड रहेगा। यदि आप subscription लेते हैं 19 फरवरी तक तो आपको 20% का जो है ऑफ मिल जाएगा। फीस स्ट्रक्चर यहाँ पे आप देख सकते हैं, 20% लेस करने के बाद आपका इतना होगा और नीचे इसका डिटेल दे दिया गया है डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से जाके आप चेक कर सकते हैं। तो यदि आप UPPSC या फिर यूपी ट्रिपल एस सी किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो आप Unacademy पे subscription लेकर जो है जुड़ सकते हैं, आपको 20% का यहाँ पे discount मिल जाएगा। हमारा रेफरल कोड आप यूज कीजिएगा Examlearner और आप जो है इस ऑफर का जो है लाभ ले सकते हैं। तो दोस्तों आज का जो क्वेश्चन है, निम्नांकित नगरों में कौन कर्क रेखा से निकटतम दूरी पर स्थित है?
तो यहाँ पे चार ऑप्शन है, आपको बताना है कि कौन सा विकल्प सही होगा। तो बी ऑप्शन सही होगा, गांधीनगर। वह कर्क रेखा से सबसे कम अक्षांशीय अंतर जो है वह गांधीनगर का है, क्योंकि गुजरात की ये राजधानी है। कर्क रेखा अभी कल ही बताया गया था, भारत के कुल आठ राज्यों से होकर के गुजरती है। तो सबसे कम जो अक्षांशीय अंतर है वह गांधीनगर का है, जो कि सबसे नज़दीक है ये कर्क रेखा के। तो बी ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ पे। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित देशांतरों में कौन सा भारत की प्रमाणिक मध्याह्न रेखा या इसे कहते हैं भारतीय मानक समय रेखा कहलाता है? तो डी ऑप्शन सही होगा, बयासी डिग्री तीस मिनट पूर्वी। भारत की प्रमाणिक मध्याह्न रेखा या भारतीय मानक समय जिसे आईएसटी कहते हैं, बयासी डिग्री तीस मिनट पूर्वी देशांतर देशांतर से ये लिया जाता है और यह देशांतर रेखा प्रयागराज के पास नैनी से होकर के यह गुजरती है। तो डी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, भारत का वह कौन सा स्थान है जहां बंगाल की खाड़ी, अरब सागर और हिंद महासागर मिलते हैं? तो वह कन्याकुमारी। ये विकल्प सही हो जाएगा। भारतीय मुख्य भूमि के दक्षिणी छोर पर स्थित कन्याकुमारी वह स्थान है जहां बंगाल की खाड़ी, अरब सागर और हिंद महासागर मिलते हैं। कन्याकुमारी भारतीय राज्य तमिलनाडु में स्थित है। यह प्रायद्वीपीय भारत के अंतिम छोर पर स्थित है। अगला क्वेश्चन है, रेडक्लिफ रेखा कौन सी है? तो ऑप्शन आप देख सकते हैं यहाँ पे, बी ऑप्शन सही होगा, भारत पाकिस्तान सीमा रेखा रेडक्लिफ रेखा कहलाती है। और यदि भारत चीन सीमा रेखा पूछा जाए तो ये आपका मैकमोहन रेखा कहलाता है। और भारत और अफगानिस्तान के बीच पूछ लिया जाए तो वह हो जाएगा आपका डूरंड रेखा। तो तीनों ही याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, किसके द्वारा भारत श्रीलंका से अलग होता है? तो पाक जलडमरू मध्य के द्वारा अलग होता है। बी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित समूहों में कौन सा पूर्व से पश्चिम की ओर पर्वत शिखरों का सही क्रम है? पूर्व से पश्चिम पूछा गया है। तो सबसे पूर्व में आपका कंचनजंगा हो जाएगा, फिर एवरेस्ट, फिर अन्नपूर्णा और धौलागिरी। तो बी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। पूर्व से पश्चिम क्रम में आपका पूछा गया है। अगला प्रश्न है, जहाँ पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट मिलते हैं वहाँ निम्नलिखित में से कौन सी पहाड़ियाँ अवस्थित हैं? तो वहाँ पे है नीलगिरी पहाड़ियाँ, सी विकल्प से हो जाएगा। नीलगिरी पहाड़ी भारतीय प्रायद्वीप के पूर्वी घाट तथा पश्चिमी घाट के मिलन बिंदु पर यह स्थित है। और नीलगिरी पहाड़ी को ब्लू माउंटेन, ब्लू माउंटेन भी कहा जाता है। इसकी सर्वाधिक ऊंची चोटी दोदा बेट्टा, जिसकी लगभग ऊंचाई है छब्बीस सौ सैंतीस मीटर। तो यहाँ पे सी विकल्प सही हो जाएगा, नीलगिरी पहाड़ियाँ। अगला प्रश्न है, गुरु शिखर पर्वत चोटी किस राज्य में अवस्थित है?
तो यह राजस्थान में है। ये ऑप्शन सही हो जाएगा। गुरु शिखर राजस्थान के सिरोही जिले में अरावली पर्वत, अरावली पर्वत की सर्वोच्च चोटी है। इसकी ऊंचाई यदि समुद्र तल से देखा जाए तो 1722 मीटर इसकी ऊंचाई है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित युग्मों में कौन सही सुमेलित नहीं है? एक तरफ दिया गया है पर्वत दर्रा, दूसरी तरफ राज्य दिया गया है, तो कौन सही सुमेलित नहीं है? तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सी विकल्प नाथुला दर्रा दिया गया है मेघालय, गलत है। नाथुला दर्रा ये आपका सिक्किम में है, तो सी ऑप्शन सुमेलित नहीं है। बाकी शिपकिला दर्रा हिमाचल प्रदेश में है, बोमडिला दर्रा अरुणाचल प्रदेश में है, जोजिला दर्रा ये आपका कश्मीर में है, जो कि अब ये लद्दाख जो है संघ राज्य में चला गया है, क्योंकि आपको पता होगा जम्मू कश्मीर और लद्दाख दो नए केंद्र शासित प्रदेश बना दिए गए हैं, तो जोजिला अब लद्दाख केंद्र शासित प्रदेश में पड़ेगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन एक सुमेलित नहीं है? तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये ऑप्शन अभी आपने देखा कि नाथुला दर्रा जो है कहाँ पे है, सिक्किम में है, यहाँ अरुणाचल प्रदेश दिया गया है, तो ये, ये ऑप्शन आपका सुमेलित नहीं है। बाकी लिपुलेख दर्रा उत्तराखंड में है, सही है। रोहतांग दर्रा हिमाचल प्रदेश में है, पालघाट दर्रा केरल में है। केरल से पूछा जाता है शांत घाटी, तो शांत घाटी जो है याद रखिएगा आपका किस राज्य में है, तो ये केरल में है। अगला जो प्रश्न है, 10 डिग्री चैनल पृथक करता है, तो ये पृथक करता है अंडमान को निकोबार द्वीप से। ए विकल्प यहाँ पे सही हो जाएगा। 10 डिग्री चैनल अंडमान द्वीप समूह यानी कि लघु अंडमान द्वीप को निकोबार द्वीप समूह जिसे कार निकोबार द्वीप कहा जाता है, इससे अलग करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, कौन सी जनजाति दीपावली को शोक का त्यौहार मनाती है? तो कई बार ये यूपी पीएससी के एग्जाम में जो है पूछा गया है। यहाँ पे डी ऑप्शन सही होगा, थारू जनजाति। थारू जनजाति दीपावली को शोक पर्व के रूप में मनाती है। अगला प्रश्न है आपका कि निम्नलिखित भारतीय नदियों में से कौन एस्चुरी बनाती हैं यानी कि ज्वारनद मुख बनाती हैं? तो सी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा, ताप्ती ऑप्शन में दिया गया है। नर्मदा यदि ऑप्शन में रहता तो भी आपका सही होता। तो भारत में नर्मदा और ताप्ती ऐसी नदियां हैं जो कि डेल्टा का निर्माण न करके ये एस्चुरी यानी कि ज्वारनदमुख का निर्माण करती हैं और ये पश्चिम की तरफ बहने वाली नदियां हैं और ये अरब सागर में जा कर के मिलती हैं। तो यहाँ पे पूछा गया है कि भारतीय नदियों में से कौन एस्चुरी बनाती हैं, तो ताप्ती यहाँ पे सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, सुमेलित कीजिए और कूट से बताना है कि कौन सा विकल्प यहाँ सही होगा।
तो सबसे पहला दिया गया है कटक, तो कटक आपका उड़ीसा में है और ये महानदी के किनारे है, तो ए का हो जाएगा यहाँ पे तीसरा। और लुधियाना तो पंजाब में है और ये सतलज नदी के किनारे है, तो बी का हो जाएगा यहाँ पे चौथा। नासिक, तो नासिक महाराष्ट्र में है, गोदावरी नदी के किनारे बसा हुआ है, तो सी का हो जाएगा पहला। उज्जैन मध्य प्रदेश में है और ये क्षिप्रा नदी के किनारे स्थित है, डी का हो जाएगा दूसरा। तीन चार एक दो, तो तीन चार एक दो आप देख सकते हैं कि पहला ही ऑप्शन यहाँ पे सही है। अगला जो प्रश्न है, सूची वन को सूची टू से यहाँ भी मिलान करना है। एक तरफ झील दिया गया, दूसरी तरफ उनकी अवस्थिति दी गई है और कूट के माध्यम से बताना है कि कौन सा विकल्प सही हो जाएगा। तो चलिए देखते हैं। पहला दिया गया अष्टामुडी झील, तो यह केरल में है अष्टामुडी झील। ए का हो जाएगा दूसरा। पुलिकट झील तो तमिलनाडु में है ये, यहाँ पे बी का हो जाएगा तीसरा। और सी ऑप्शन दिया गया रूपकुंड, तो रूपकुंड ये उत्तराखंड में है, सी का हो जाएगा चौथा। और सूरजकुंड झील ये हरियाणा में है, तो डी का हो जाएगा पहला। दो तीन चार एक, तो दो तीन चार एक बी विकल्प यहाँ सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, भारत में सबसे कम वर्षा वाला स्थान कौन सा है? तो यह है लेह, ये ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ पे। भारत में लेह में देखा जाए जो कि देश भर में सबसे कम वर्षा यहीं होती है, नौ दशमलव दो शून्य सेंटीमीटर वर्षा यहाँ पे होता है। जैसलमेर में करीब दस सेंटीमीटर यहाँ पे वर्षा होता है। और बीकानेर में देखा जाए क्योंकि राजस्थान में ये भी है तो चौबीस दशमलव तीन शून्य सेंटीमीटर यहाँ वर्षा होता है। चेरापूंजी, चेरापूंजी में आपका ग्यारह सौ सेंटीमीटर वर्षा होता है। और मासिनराम जो कि सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान है मासिनराम, मासिनराम में ग्यारह सौ अड़तालीस सेंटीमीटर जो है वर्षा होता है। तो सर्वाधिक वर्षा आपका मासिनराम में होता है और सबसे कम वर्षा जो है भारत में लेह में होता है, नौ दशमलव दो शून्य सेंटीमीटर के करीब। अगला प्रश्न है, रेगुर ये किसका नाम है? तो यह काली मिट्टी का नाम है। काफ़ी फेमस क्वेश्चन है यूपीपीएससी का, ये हमेशा यहाँ से क्वेश्चन बनता है। तो सी ऑप्शन सही हो जाएगा। काली मिट्टी को स्थानीय रूप से रेगुर या कपासी मिट्टी या इसे उष्णकटिबंधीय चेरनोजम आदि नामों से भी इसको जाना जाता है। भारत में इस मिट्टी का विस्तार देखा जाए तो महाराष्ट्र और साथ ही पश्चिम मध्य प्रदेश, गुजरात, इन राज्यों के लगभग पाँच लाख वर्ग किलोमीटर क्षेत्र पर मिलता है। तो सी ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ पे काली मिट्टी, इसे कपासी मिट्टी या उष्णकटिबंधीय चेरनोजम मिट्टी के नाम से या रेगुर मिट्टी के नाम से भी जाना जाता है इसे।
अगला प्रश्न है, यहाँ पे मिलान करना है। एक तरफ दिया गया है परियोजना, दूसरी तरफ उनकी अवस्थिति दी गई है। तो भाखड़ा परियोजना आपका सतलज नदी पे है, तो ए का हो जाएगा यहाँ पे चौथा। फिर है हीराकुंड, हीराकुंड बांध महानदी पर बनाया गया है, बी का हो जाएगा तीसरा। और इडुक्की परियोजना ये आपका पेरियार नदी पर बनाया गया है जो कि केरल में है, सी का हो जाएगा दूसरा। नागुर नागार्जुन सागर यह कृष्णा नदी पर है, तो डी का हो जाएगा पहला। चार तीन दो एक, तो चार तीन दो एक बी ऑप्शन यहाँ सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, यहाँ भी मिलान करना है। तो एक तरफ है बांध और दूसरी तरफ उनकी जो है नदी दी गई है, यानी कि कौन सी नदी पर है वह। तो दुलहस्ती बांध ये आपका चिनाब नदी पर बनाया गया है, ए का हो जाएगा दूसरा। गांधी सागर ये चंबल नदी पर बनाया गया है, बी का हो जाएगा पहला। और उकाई परियोजना तापी नदी पर है, सी का हो जाएगा तीसरा। और तवा ये आपका तवा नदी पर ही बनाया गया है, डी का हो जाएगा चौथा। दो एक तीन चार, तो दो एक तीन चार देख सकते हैं आप, डी ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ। अगला प्रश्न है, यहाँ भी मिलान करना ही है। तो सबसे पहले दिया गया है खाद्य उत्पादन में वृद्धि किससे संबंधित है, तो यह हरित क्रांति से संबंधित है। खाद्य उत्पादन में वृद्धि ए का हो जाएगा पहला। और हरित क्रांति की शुरुआत कब हुई थी, तो उन्नीस सौ छाछठ और सड़सठ में हरित क्रांति की शुरुआत हुई थी, तो ए का हो जाएगा पहला। दुग्ध उत्पादन, तो ये आपका श्वेत क्रांति के नाम से जाना जाता है, बी का हो जाएगा यहाँ पे तीसरा। और श्वेत क्रांति के जनक जो है आपको वर्गीज कुरियन श्वेत क्रांति के जनक के नाम से जो है जाने जाते हैं। मत्स्य पालन, तो मत्स्य पालन हो जाएगा आपका नीली क्रांति से, सी का हो जाएगा दूसरा। उर्वरक, तो उर्वरक आपका भूरी क्रांति के नाम से जाना जाता है, डी का हो जाएगा चौथा। एक तीन दो चार, तो यहाँ पे ए ऑप्शन ही सही हो जाएगा। तो दोस्तों ये था आपका आज के टॉप ट्वेंटी जीएस क्वेश्चन का चौथा सेट। इसके पहले तीन सेट अपलोड किए गए हैं, तो यदि आप नहीं देखे हैं चैनल के प्लेलिस्ट में जाइएगा, आपको वहाँ से सभी वीडियो मिल जाएंगे। तो वीडियो यदि अच्छा लगा हो लाइक शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा जिससे आने वाले अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहले मिलता रहे। और पीडीएफ इसका हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक दे दिया गया है, या फिर आप जाके टेलीग्राम पर Exam Learner लिख करके सर्च कर लीजिएगा और वहाँ से ज्वाइन करके आप पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।